आपका खुटा बहुत बीमार है आपको लग रहा है मर गया लेकिन जब डॉक्टर उसे चूता है वो जिन्दा हो जाता है ये जादू देखना चाहते हैं ये स्टोरी को जरूर देखना पर उसके पहले सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत बुलिएगा चलिए दोवेट्स ग्र जानवरों के डॉक्टर है रोट ये अपने घर की तरफ जा रहे थे दीरे दीरे मज़ेदार हवां के साथ और वातावरन का लुब्द आनंद उठाते हुए तबी किसी आदमे ने उनके गाड़ी को चानक से हाथ दिखा दिया आवाज आया वो रुख गए और वो आदमी ज बोला हाँ मैं ही हूँ तो वो बोला हाँ क्या आप मेरी मदद करना चाहोगे हाँ प्लीज आप मेरी मदद कीजिए तो हैरर डॉक्टर ने बोला हाँ चलिए क्यों नहीं मैं तो मेरा काम ही यह है लोगों की मदद करना और उसने बोला कि चलिए डॉक्टर साहब मैं आपको जहां पे बहुत बड़ी मुसीबत हम लोगों पिचा गई है, वहां पे लेके चा रहा हूँ, जल्दी चलिए, देर न कीजिए, नहीं तो बहुत ओरेड़ी देर तो होई की है, और ऐसे बोलते हुए डॉक्टर बाहर निकले, और वो दोनों ही उस अदमी के गाड़ी के तरफ जाने लगे, जब वो गाड़ी के यहाँ गए, तो कुछ बच्चे थे, वो रो रहे थे, उन्होंने देखा, बहुत बुरी तरीके से, दोनों तीनों बच्चे जोड़ जोड़ से रो रहे थे, और उन्होंने जब गाड़ी का दर्वाजा खोला, तो बहुत बड़ा एक कु उन बच्चों के पास था जो बिल्कुल सास हिल चाल सब बन गँजगा था और उन बच्चों को रोते हुए देख लग रहा था जैसे कि वो कुछ भी नहीं मुद्ध कर रहा था उसकी सासे भी नहीं चल रही थी तो डॉक्टर सहाब ने उसे सबसे पहले गाड़ी से उठा के बार नीचे रोड़ पर जमीन पे लग दिया उसके बाद उन्हें धीरे धीरे चेकिंग करना शुरू कर दिया तभी उन्हें ऐसे लग रहा था कि जैसे कि वो कुटा बिल्कुल मर चुका है उसकी सास वो पूरी तरके से उसने सारे काम करना बंद कर दिया था उसकी आखे है पूरी तरह से बनती उसका जो मूफ था उसमें से टंग बाहर आ चुकी थी ये सारे सारे लक्षन वो मर चुका है ऐसे ही थे लेकिन डॉक्टर साहब ने जब अच्छी तरह के से जाच परताल की तो ऐसे लग रहा था जैसे की ये सकुते को गले में कुछ तो अ गोल सरकल सा कुछ तो दिखाई दिया उन्होंने बहुत जोर से खीचने की शुरुआत की अब वो जो खुता था वो तो बहुत बुरी तरीके से मतलब वो सोया था कि उसको मर गया था कि वो कोमा गया था पदा नहीं लेकिन उसकी कोई भी उसका तरब से कोई भी फोस नहीं जो नेक होता है वहां से दबा के थोड़ा सा खीचा तो वो जो बॉल उस कुते के मुँव में पूरा गले में अड़क गया था वो तुरंद बाहर आ चुका और बाहर आने के बाद वो नीचे बाहर रोड पे फेक का गया अब मुव में से जो जैसे ही उसका निकल पड़ा बॉल सास के जो पोर्शन है वहां पे अटन जाने के बाद सास रुख गई थी और इसी लिए वो जो कुता है वो बुरी तरीके से वो सारे काम बन कर दिया था जो जिंदा कुता करता है तो तब ही उन्होंने उसे उल्टा करके उसके इच्छाती पे जो जो से थप्थपाना शुरू कर दिया धीरे धीरे फिर सीधा कर दिया फिर उसे अच्छे तरह के से देखा तो उसने आखे खोल दी थी और उसने अपनी मुंडी भी हिलन दी थी इसका मतलब वो थोड़ा सा अब अपने आपको अच्छा फिल करने लगा था उसकी सास लेने की प्रक्रिया उसने स अच्छा लगने लगा वो जो जो से सासे लेने लगा और इस तरीके से जो उसकी रुकावट हो गई थी सास लेने में वो अच्छे से हो गई तो दोस्तों आप भी ये बिल्कुल जरूर याद रखना कि जानवरों के भी गले में कुछ अड़क सकता है तो ये स्टोरी आपको क कैसे लगी होगी तो लाइक कीजे शेर कीजे सब्सक्राइब कीजे देखते रहिए धन्यवाद